दोस्तो अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दगा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवल आपके लिए फाइदेमंद बिजनस है हमेशा किताबे बिकती हैं आपके घर में जितने भी बच्चे होंगे जो भी पढ़ने वाले लोग होंगे आपका भाई हो आपकी बहन हो आपके घर में आपके बच्चे हों वो सभी किताबे जो हैं रिजिस्टर और किताबे हमेशा खरीदते होंगे चालिस पचास लुपर काई एक एक रिजिस्टर आता है आज के टाइम पे तो ये बहुत ही फायदेमंद बिजनस है इसके बारे मैं आज सारी जानकरी आपको देने जा रहा हूँ तो सबसे पहले मैं आपको बताओंगा कि रिजिस्टर बनते कैसे हैं रिजिस्टर कापिया कैसे बनती हैं कौन-कौन सी मशीन चाहिए उसके बाद मैं बताओंगा उन मशीनों के rate क्या है कितने की मशीन है और उसके बाद मैं आपको phone number दूंगा सारा खर्चा बताके मैं आपको phone number दूंगा उनका जो ये machines और ये raw material जितना भी आता है रेजिस्टर कोपियां बनाने के लिए ये सब आपको प्रवाइड कराएंगे उन सभी के फोन नमबर भी मैं आपको दूँगा देखिए नोटबुक्स ये किताबे बनाने के लिए सबसे पहले आपको रो मेटीरियल खरीदना पड़ता है रो मेटीरियल की जो कीमत है वो मैं आपको बता देता हूँ ये आपको जिससे आप मशीन लेंगे वो ही आपको सारा रो मेटीरियल प्रोवाइड करा देगा अब इसके बाद मैं शुरू करते हैं किस तरीके से नोटबुक बनती है कौन कौन सी मशीन चाहिए देखिए नोटबुक बनाने के लिए आपको सबसे पहले वाइट पेपर को गत्ते के अंदर डालना है जिस तरीके से आप देख सकते हैं किस तरीके से इसने गत्ते के अंदर वाइट पेपर को बिल्कुल एकसार तरीके से डाल दिया इसी तरह जब से पहले ये गौइट पेपर गत्टे में डाला जाता है ये गत्टा भी मने आपो बता दिया रो All Materials में पहले से ही आएगा स्बकुछ बहुत ही आसान काम है ये डालने के बाद में जिस तरह से आप देख सकते हैं इसमें पिन लगाई जाती है ये मशीन है इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये पिन लगाने के लिए मशीन का इस्तेमाल होता है ये मशीन कहीं तरह की आती है कुछ सस्ती आती है कुछ महेंगी आती है वो उसी हिसाब से काम करती है जैसे उनका रेट होता है जैसे उनका साइज होता है अब आप देख सकते हैं इसमें पिन लग चुकी है अब सकते हैं इसमें उटनाइब시면 जसाएंरा का भी मैं है भी खाके एसी एवरा र processing या सकते हैं पिर चड़ोदい एसमें है इस नहीं है कर दो कि अर्ब प्रड़ को हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है इतना काम को मशीन इससे क्या होता है इसे जो है चकोर किया जाता है नीचे से इकसार किया जाता है बिलकुल जो नीचे की से तरफ आप देख पाएंगे यहां पे बिलकुल इकसार कर दिया जाता है प्लेन तो इस वशीन का इस्तेमाल होता है जिसमें नीचे रोलर होते हैं इससे एकसार किया जाता है इस तरीके से इसमें किताबी यह जो डाल के सारी अब इसके बाद में जो चीज शुरू होती है वो होगी इसके बाद में कटिंग की पहले आप देख लीजिए ध्यान से किस तरीके से इसे रोलर में डाल के थोड़ी दिर रखा जा रहा है ताकि ये नीचे से बिल्कुल सही तरीके से एकसार हो जाए अब आप देख सकते हैं ये बिल्कुल एकसार हो चुकी है नीचे से सारी नोटबुक को कठा डाला गया इसके अंदर तो यहां पर देखे बिल्कुल एकसार हो चुकी है कर दो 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 दो कर दो पesten falls पिल आस्ता में जदी आस करदे ला만ग कर दो fa aट कर दो कर दो कर दो आजया Virginia कर दो आजया दो कर दोंगा। अब आती है बात यहां पर देख सकते हैं यह दूसरी में वही शूतरी मशीन है इसकी जो पिछली साइड है यह बड़ी मशीन है पूरी की पूरी एक तो इसकी जो पिछली साइड है उसपे अब इसे ले जाया जाएंगा सारी किताबों root को और यहां पर किताबों की cutting होगी जो raw material था वह तो जूका तो आगया इन्होंने इस तरीके से इसे बिलकूल एकसार तरीके से रख लिया है अब यह नहें इस मशीन के अंदर डालेंगे और उपर एक ब्लेड होगा बहुत ही जादा तेज ब्लेड होता है वो जो एक बार में से काट देगा सारी की सारी किताबों को तो यहाँ पर देखी किस तरीके से इन्हें निकाल के रख रहे हैं अभी अब देखी अब इस तरीके से इन्हें रखा गया बिल्कुल एकसार करके यह इन्होंने यह देखे यह ब्लेड चल गया यह आप देख सकते हैं पूरा बारी ब्लेड होता है थाकि एक सार एक बार में काटते हैं और हमारी किताब भी जो है कटके तयार हो चुकी है आप देख सकते हैं ये काम हमारा हो गया complete हमारा register जो है बिलकुल बन के तयार हो चुका है अब हमें कुछ नहीं चाहिए डारेक्ट हमें इसे बेचना है और कुछ नहीं करना register बिलकुल बन के तयार हो चुका है तो अब इसे थोड़ा सा ये इकसार करेगा जो फाल्तु की जगा जहां भी होगी उसे ये सही से ब्लेड से कट कर देगा आप देख सकते हैं ये फिट से वही कर दा है ये देखिए फाल्तु का सब कट हो गया बिल्कुल और हमारा रेजिटर बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है अब इतने शुरू करना चाहते हैं तो कंपनी का कॉंटाक नबर मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आप उनसे कॉंटाक करके कोई भी जानकारी ले सकते हैं अगर अब हमारे चैनल को पहली बर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी दबा लिजिए इससे हमारे चैनल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सुचना आपको दोस्तो इस वुडियो में इतना है दूप करता हूं कि अपनी वुडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वुडियो को लाइक और सेर करना ना पुलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नहींने बिजनेस आइडियेस पूंचे सबसे पहले आपके पर